नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। उत्तर प्रदेश के जिला Bulandshahr में बढ़ते कोरोना से हालात बेकाबू होते जा रहे हैं। लोग ऑक्सीजन के लिए तड़प रहे हैं, जिसके बाद भी उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही। इसी बीच एक ऐसा फाउंडेशन भी है जो लोगों के बीच जाकर उन्हें Natural Oxygen यानी पौधे बांटने का काम कर रहा है। आपको बता दें कि ब्रह्मा वृक्ष दान धर्म फाउंडेशन का इस कार्य को निःशुल्क करता है और लगभग 1700 मेंबर अब तक इस फाउंडेशन से जुड़ चुके हैं। साथ ही साथ बता दें कि इस फाउंडेशन के अध्यक्ष प्रवीण कुमार जी ने बताया कि इस फाउंडेशन का नाम उन्होंने फिल्म सुपरस्टार धर्मेंद्र के नाम पर रखा है। इस फाउंडेशन का मकसद लोगों को नेचुरली ऑक्सीजन उपलब्ध कराना है।
ऐसे में जब पूरे देश में ऑक्सीजन को लेकर आपात स्थिति बनी हुई है और जो तमाम सरकारें हैं वो नाकाम हो रही हैं लोगों की जान बचाने में, लोग तड़प कर मर रहे हैं क्योंकि उनको ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। वहीं दूसरी तरफ एक ऐसा फाउंडेशन है जो पौधों के रूप में लोगों को निःशुल्क ऑक्सीजन देने का काम कर रहा है। तमाम जो ऑक्सीजन देने वाले पौधे हैं वो लोगों को निःशुल्क देते हैं। आज हमारे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनका नाम प्रवीण कुमार है, जो कि ब्रह्मा वृक्ष दान धर्म फाउंडेशन को चलाते हैं और इनसे आज हम बात करेंगे कि इनके फाउंडेशन का क्या उद्देश्य है। प्रवीण जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आप सब लोगों का।
मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जिस तरह से आप फाउंडेशन चलाते हैं, इसका उद्देश्य क्या है?
इसका मेन उद्देश्य है समाज में लोगों को जागरूक करना और इस ये जो पौधे हैं इनसे ऑक्सीजन रिलीज होती है। इन पेड़ पौधों से ही हमारा जीवन का अस्तित्व है। पूरी दुनिया को, समाज को मैं यही संदेश देना चाहता हूँ कि अपने अपने घरों में पौधे लगाएं, जिससे कि जो आज हमारे देश को में कंडीशन हो रही है, ऑक्सीजन की सप्लाई बंद हो रही है, ऑक्सीजन मिलनी बहुत मुश्किल हो रही है, वो तो सिलेंडर है, लेकिन ये जो ओरिजिनल और नेचुरल जो प्रकृति है, ये जो ऑक्सीजन दे रही है, मेरा मोटिव यही है लोगों को हमारी संस्था इसीलिए पौधे देती है कि आप अपने अपने घरों में लगाएं और ऑक्सीजन का संचार हो। और जो पॉल्यूशन भरी ज़िंदगी हम जी रहे हैं या जो कोरोना से आज सांसें हमारे नहीं मिल पा रही हैं सही तरीके से, वो कम से कम लोगों को सांसें तो अच्छी और स्वस्थ मिलें। मेरा मेन मोटिव यही है।
मैं प्रवीण जी सबसे पहले अपने दर्शकों को ये बताना चाहता हूँ कि आपके फाउंडेशन का नाम क्या है।
हमारी फाउंडेशन का नाम ब्रह्मा वृक्ष दान धर्म फाउंडेशन है और ये मैंने फिल्म स्टार जो धर्मेंद्र हैं, मैं उनसे बहुत प्रेरित हूँ और मैं उनका बहुत डाई हार्ड फ़ैन हूँ। उन्हीं से मैंने ये, उन्हीं के नाम पे मैंने ये ट्रस्ट बनाया है।
दूसरी बात, हम अपने दर्शकों को ये भी दिखाना चाहते हैं कि जिस तरह से आपने नर्सरी ये बनाई हुई है, आप बाकायदा इन पौधों को पालते हैं।
जी।
ज़रा हमारे दर्शकों को दिखाएं कि किस तरह से आपने इन पौधों को पाला हुआ है और कैसे कैसे पौधे आप यहाँ पर लगाते हैं।
हाँ हाँ हाँ, आइए आइए। देखिए, ये मैंने पौधे पौधे तैयार कराई है, चंपा की है। ये बेसिकली ऑक्सीजन तो कम रिलीज करती है, लेकिन लोगों को बांटने के लिए फूलों वाले लोग भी, बहुत से लोग फूलों के भी के आप सब फूलों के हमें पौधे दीजिए, तो ये मैंने फ्री में डोनेट करने के लिए ये सब मैंने चंपा लगाई हुई है इधर, ये आप सब देख सकते हैं पूरी।
इसी तरीके से मैं तैयार कराता हूँ। और ये जो फाइकस के पौधे हैं, ये मेन पौधा है जो मैं देता हूँ क्योंकि ये ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। इसका नाम है फाइकस बेंजामिना और पांडा। ये मैं इसलिए देता हूँ कि ये टोटल इंडोर प्लांट है और आप इन्हें घर में भी लगा सकते हैं। अगर मैं आपको नीम का पौधा या बड़ का पौधा दूंगा तो वो घर में नहीं लग पाएगा। इतनी हमारे शहरों में इतनी जगह नहीं है कि उन्हें हम लगा सकें, बड़े बड़े हो जाते हैं वो। लेकिन ऑक्सीजन से संबंधित ये पौधा आपके घर में इंडोर प्लांट के रूप में भी बहुत बढ़िया काम करेगा और ऑक्सीजन भी रिलीज करता है। मेरा मेन मोटिव यही है।
कितने अभी तक ऐसे लोग आपके फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं, कितनी लोग आपकी संस्था से अभी तक जुड़े हैं?
हमारी संस्था से करीबन एक सौ पिछहत्तर लोग जुड़ चुके हैं और हमारी संस्था को वो केवल एक रुपया रोज़ मैंने उनसे जो रखा है, एक रुपया रोज़ का है, एक रुपया रोज़ वो संस्था को डोनेट करते हैं। साल में एक बार तीन सौ पैंसठ रुपये।
प्रवीण जी, आप जैसे कॉलेजों में और मंदिरों में जाकर अपने पौधे जो हैं वो डोनेट करते हैं, लगाते हैं, जो आजकल के युवा हैं, नई जनरेशन है, उसको आप क्या मैसेज देना चाहोगे?
जी। मैं ज़्यादातर तो स्कूल्स और कॉलेजों में ही पौधे बांटता हूँ, अपने आने वाली जनरेशन को मोटिवेट करता हूँ, उन्हें बताता हूँ इन पौधों के बारे में कि इन पौधों के बगैर हमारे जीवन का अस्तित्व कुछ भी नहीं है और उन उनको समझाता हूँ और उसके बाद उन्हें पौधे देता हूँ। मेरा मेन मोटिव स्कूल और कॉलेजों में ही पौधे बांटने का इसलिए क्योंकि स्कूलों में पौधों के बारे में कोई नहीं बताता, पढ़ाई तो कराते हैं लेकिन उस पौधों के बारे में ज्ञान कोई नहीं देता। तो मेरा मेन मोटिव यही है कि मैं स्कूल और कॉलेजों में जाता हूँ और जो बच्चे होते हैं उनको मोटिवेट करके उनको पौधे देता हूँ और उन्हें बताता हूँ पौधों के बगैर हमारा जीवन का क्या है।
सबसे बड़ा आज जो सवाल है वो तमाम देश जिस तरह से जूझ रहा है कोरोना से, ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, ऐसे में सरकार से आप क्या कहना चाहोगे?
जी। सरकार से मैं यही कहना चाहता हूँ कि सरकार इस बात पर ज़रूर ध्यान दे कि जितने पौधे सरकार की तरफ से लगते हैं वो उनको पालने की व्यवस्था भी हो। सरकार उनको लगवाती तो ज़रूर है लेकिन उनके उन्हें पालने का कोई जिम्मा नहीं लेती है ज़्यादातर, इसलिए पौधे वो सूख जाते हैं। अगर सरकार पौधे लगाने के साथ साथ, चाहे वो बाईस करोड़ की जगह पौधे बाईस लाख लगाएं, लेकिन लगाने के साथ साथ अगर उनके उनके पालन पे पालन पोषण पे उनकी जिम्मेदारी अगर वो करें तो हमारे देश में सबसे ज़्यादा पौधे हो जाएंगे। उनका ध्यान पौधे लगाने की तरफ तो है लेकिन पौधों का ध्यान रखने की तरफ नहीं है कि उनको पानी भी समय से मिले, उनको उनका उनका रख रखाव हो और वो बढ़ें।
आज मैंने अभी देखा कि आप ज़्यादातर Facebook लाइव करते रहते हैं, तमाम जिस तरह से लोग के घर में शादी होती है, लोग इनविटेशन के रूप में कार्ड देते हैं। आपने अपनी बेटी की शादी में मैंने देखा कि पौधों को इनविटेशन के रूप में लोगों को दिया, तो ये एक सोच कैसे आपकी बनी और ये इसको आप क्या समझते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
ये मेरी बेटी की जब शादी हुई थी, चौदह फरवरी में शादी थी, तो मैं कार्ड के बारे में सोच रहा था कि कार्ड कैसा छपवाऊँ। तो अचानक मेरे दिमाग में रात को सोते समय आया कि अगर कार्ड तो हम फेंक देते हैं जनरली, कार्ड कितना भी महंगा हो, चाहे सौ रुपये का हो चाहे पाँच सौ का हो, उसका मेनू देखने के बाद हम उसे उठा के रख देते हैं और वो एक दिन रद्दी के एक रुपये के एक रुपये का भी नहीं जाता है। तो मैंने सोचा कि यार हम पौधे बांट रहे हैं तो क्यों ना जितने भी हमारे रिलेटिव हैं, जानकार हैं, शहर के लोग हैं, उन्हें मैं गमले में पौधा लगा कर दूं इनविटेशन के तौर पर, और उसमें मैंने मीनू भी लगा दिया ताकि वो गमला कम से कम उनके घर की शोभा बढ़ाएगा, ऑक्सीजन रिलीज करेगा, एटमॉस्फेयर बढ़िया रखेगा, सकारात्मक ऊर्जा देगा और कहीं ना कहीं मेंटेन टेम्परेचर को भी करेगा। ज़्यादा नहीं करेगा, थोड़ा करेगा, लेकिन करेगा ज़रूर। इसीलिए मैंने अपने जितने भी मिलने वाले थे अपनी बेटी की शादी में इनविटेशन के तौर पे गमलों में पौधे लगा लगा कर दिए सबको।
धन्यवाद। तो ये प्रवीण जी हैं जो कि लगातार एक सेवा कर रहे हैं, लोगों को जीवन दान देने के लिए लोगों को पौधे बांटते हैं जिससे कि उनको Natural Oxygen मिल सके।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.